चलिए आज हम बात करते हैं कुछ ऐसे कारण जो कि आपके उपायों का असर आपको मिलने नहीं देते हैं। ये गलतियां कुछ हमारे द्वारा ही की जाती हैं। हम उपाय तो कर आते हैं, पर उन उपायों से मिलने वाला जो एक पॉजिटिव इफेक्ट होता है उसको हम खुद ब खुद अपने ही गलतियों के कारण रोक देते हैं और बाद में दोष देते हैं कि हमने तो सब कुछ किया पर हमें कोई फ़ायदा नहीं मिला। ऐसे क्या कारण है? आज मैं आपको ऐसे तीन कारण बताने वाला हूं जो उपाय का सत्यानाश कर देते हैं और उपाय का असर मिलने नहीं देते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष शर्मा चंडीगढ़ से लाल किताब के ज्ञान में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों को इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दें जो कि दिवाली से जुड़ी हुई है और दिवाली पर आप सभी लोगों के लिए माँ धनलक्ष्मी पोटली का आयोजन किया जाता है। आप सभी लोगों के घर ये माँ धनलक्ष्मी पोटली बनाई जाती है, पहुंचाई जाती है कि आप अपने घर के लॉकर में स्थापित कर सको और पूरे वर्ष आपके घर में माँ धनलक्ष्मी की कृपा बनी रहे। और किस तरीके से ये रखनी है, क्या है इसका प्रोसेस, ये सारा का सारा आपको बताया जाएगा। आप सभी लोगों के लिए ये धनलक्ष्मी पोटली अभी से बुकिंग ली जा रही है और नवरात्रों के समय में इसको अभिमंत्रित करके आपके घर भेज भी दिया जाएगा। ध्यान रखिएगा कि अगर मेरे नाम से कोई फ़ोन करता है या मेरी संस्था के नाम से फ़ोन करता है कि ऐसे सुभाष शर्मा जी की संस्था से हम बात कर रहे हैं, तो आपको फट से अलर्ट हो जाना है कि ना ही मेरी कोई संस्था है, ना ही मेरा कोई ऑफिस है। आप लोग सचेत रहिए, कहीं भी गलत चक्करों में किसी के ना फंसिएगा। तो कारण नंबर एक, मान लीजिए आपको कहा गया है कि आपकी कुंडली में मंगल खराब है, यानी कि मंगल बद है। अब मंगल खराब के तो असर जीवन में पता नहीं कहाँ कहाँ पड़ते हैं, पूरा जीवन एक तरीके से खुशी रहित हो जाता है। इंसान अगर कहीं पर भूले भटके कहीं पर जीवन में खुशी का मौका आ भी गया तो उसको एंजॉय करता है, तो बाद में उसके जीवन में प्रॉब्लम आ जाती है। अब इंसान कोई किसी उसने ज्योतिषी वगैरह से पूछा, उन्होंने बताया कि आप जाइए मंगलबद के उपाय करके आइए, कुत्ते को कुछ ना कुछ डाल के आइए, या फिर आप जाइए ये चीज़ें जल प्रवाह करके आइए। व्यक्ति गया तो बड़े चाव से कि हाँ उपाय करने जा रहा हूँ। उपाय करने के बाद आया। अब उपाय करने के बाद आया, घर पे आया तो घर पे सबसे पहले तो मान लीजिए वो अपने भाई से लड़ा, ठीक है, पहली गलती। दूसरा हो सकता है कि कहीं ना कहीं इस तरह से हालात करे कि कोई रिश्तेदार है आपका, उनके साथ लड़ाई करना शुरू कर दिया। कोई भाई या भाई जैसा आपका है व्यक्ति, उनके साथ आपने बेमतलब का झगड़ा करना शुरू कर दिया। अब एक तरफ तो आपने उपाय किया और दूसरी तरफ उससे संबंधित कारक जीवित व्यक्तियों के साथ आपने इस तरह से व्यवहार किया, तो समझ लीजिए वो आपका किया गया उपाय निष्फल हो जाता है। अब समझिए कारण नंबर दूसरा, कि ऐसा दूसरा कारण, मान लीजिए आपको कहा गया कि आप केतु को उपाय करिए, आप बहुत, ये जो केतु है आपका जीवन में आपके परेशानियां देने वाला कारण है, आपकी औलाद कहीं ना कहीं दुखी कर रही है, शारीरिक कुछ ना कुछ परेशानियां हैं, तो आपको केतु के उपाय करने चाहिए। अब व्यक्ति गया तो बाहर केतु के उपाय करने, कुछ चीज़ें जल प्रवाह करने के लिए गया या फिर किसी तरीके से वो कहीं कुत्तों को देने गया। अब उपाय करके आ रहा है, बाय चांस रास्ते में कहीं पर उसकी गाड़ी के नीचे ही कुत्ता था, ठीक है ना, उसने मार पीट के पत्थर पुत्थर मार के सबसे पहले उस कुत्ते को भगाया। घर पहुंचा तो पता लगा भैया मेरे घर के जहाँ पर मैं गाड़ी खड़ी करता हूँ वहीं पर ही कुत्ते इतने लोटे हुए हैं। अब उसने किसी तरीके से एक तरफ तो वो उपाय कर रहा है, दूसरी तरफ वो आवारा कुत्तों को मार रहा है या फिर गाली गलौज कर रहा है, लतिया रहा है, गरिया रहा है, कुछ भी इस तरह की जो होती हैं कंडीशंस, यानी कि उनको हीन भावना और दुश्मन की दृष्टि से जब अपने गली मोहल्ले के कुत्तों को इंसान देखता है तो समझ लीजिए उसका केतु वो जो पॉजिटिव रिजल्ट देने वाला था उपाय के ज़रिए, वहीं पर वो अपने रिजल्ट स्टॉप कर देता है। तो इसी तरीके से आपने केतु को अगर ख़राब कर लिया तो कई लोगों के घर के बाहर कुत्ते आके पॉटी करके जाते हैं, यानी कि समझ लीजिए वो दिन भर सुबह उठते हैं तो देखते हैं उनके घर के बाहर इतने कुत्तों ने गंदगी मचा रखी है। कुत्ते कहीं काटते हैं, कहीं कुछ करते हैं, कई बार व्यक्ति कुत्तों को मारता है, कहीं एक्सीडेंट हुआ उसने देखा नहीं, कहीं उसके सामने ज़ख्मी कुत्ता आया उसने देखा नहीं, ध्यान नहीं दिया। देखिए कुत्ता आकर अगर ज़ख्मी है वो आपको ये नहीं बोलेगा कि मेरी मरहम पट्टी कराओ। आपके अंदर वो इच्छा जागनी चाहिए कि ये कुत्ता ज़रूरत में है, मैं इसकी ज़रूरत कैसे पूरी करूं, इसके शरीर से मिलने वाले इसे कष्ट कैसे दूर कर सकूं। आप उपाय तो करने के लिए बड़े चाव से जाते हो पैसा खर्च के, पर बाद में आप उपाय के जो स्ट्रेंथ होती है उसको मेंटेन नहीं कर पाते हो। यही आपके उपायों के रिज़ल्ट को ख़राब कर देता है। आप कुत्ते के साथ अगर कुत्ते को बिस्किट डाल रहे हो, सिर्फ फॉर्मेलिटी मत करिए। जब तक कुत्ते के अंदर आपके प्रति वो प्यार नहीं जागेगा और वो अपने आपके प्यार को नहीं समझेगा, तब तक आपका केतु पॉजिटिव नहीं होगा। चाहे आप गाड़ियाँ भर भर के बिस्किट डाल दीजिए, चाहे आप पचासों हज़ारों तंदूरी रोटियाँ लगवा के डाल दीजिए, जब तक आपका उस जानवर के साथ कनेक्शन नहीं बनेगा तब तक आपका केतु का उपाय या कोई भी उपाय है तब तक नहीं बनेगा। चलिए अब बात करते हैं बुध के उपाय के बारे में। व्यक्ति बुध के उपाय करता है, मान लीजिए किसी का बुध खराब है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम है या हेल्थ की प्रॉब्लम है या फिर कुछ ना कुछ जीवन में बड़े झटके, खासकर कामकाज और हिसाब किताब को लेके इंसान पैसों के मामले में पिछड़ता जा रहा है, बिजनेस डाउन जाता जा रहा है, कहीं ज़ुबान की खराबियाँ या फिर दांतों नसों नाड़ियों की कहीं प्रॉब्लम है, तो ऐसे व्यक्ति को कहा जाता है बुध के उपाय करिए। अब बुध के उपाय करने तो व्यक्ति जाता है, पहला काम तो ये है कि आजकल लोग बहाने बहुत बनाते हैं। बहाने, अगर उनको कहा जाए कि आपको लगातार जितना लंबा हो सके उतना रात को मूंग भिगा के हरी वाली सुबह पक्षियों को डालते रहिए, तो जवाब में होता है हम तो जी फ्लैट में रहते हैं, हम कैसे डेली ये कर पाएंगे, कोई छोटा मोटा उपाय बता दीजिए नग अंगूठी पहनने वाला जिससे कि हमारा ग्रह सही हो जाए। देखिए नग और अंगूठियाँ ये एक एडिशनल सपोर्ट होती हैं। प्राइमरी सबसे पहला जो आपका होता है वो होता है कर्म और सच्ची निष्ठा और सच्ची श्रद्धा से करने वाला।
जहाँ चाह होती है वहीं राह होती है। अगर आपके अंदर चाह ही नहीं है इस तरह की कि मैं ये जाके काम करूँ, थोड़ा सा पेन अपने शरीर को दूँ, थोड़ा सा सामर्थ्य करूँ इस तरह से, तो जब तक आप ये नहीं करोगे तब तक आपका ग्रह भी आपके लिए कुछ नहीं करेगा। नो पेन नो गेन। तो पहला रूल बना लीजिए इस तरह से कि आपको थोड़ा सा श्रद्धा अपने अंदर जगानी है। कोई उपाय इंस्टेंटली रिजल्ट नहीं देता, कुछ उपायों के जो रिजल्ट आते हैं थोड़े लंबे आते हैं। बुध के उपाय व्यक्ति करने के लिए गया, ये इंसिडेंसेस हैं, बहुत से हैं, इस तरह की चीज़ें मेरे सामने बहुत आती हैं, तो मैं आपके सामने जो भी शेयर कर रहा हूँ ये प्रैक्टिकल लाइफ एक्सपीरियंसेस हैं, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, बस आपको बता रहा हूँ। हो सकता है इन बातों को सुन के आपके अंदर भी थोड़ी सी पॉजिटिविटी आए और अपने उपायों के प्रति आप भी श्रद्धावान बन जाओ। उपाय करने गया बुध के, लड़का ही था, यानी कि उपाय करने गया बुध के, उसे कहा जाओ बाहर पक्षियों को दाना डाल के आओ। रोज़ पक्षियों को दाना डालने जाता था और बाद में पता लगा कि इस तरीके से वो घर आकर और चलते फिरते दिन भर में उल्टे सीधे काम करता था। किसी की बहन बेटियों को ताड़ना, किसी बहन बेटियों के प्रति गलत नज़र रखना, इस तरह के उपाय भी इंसान करने के बाद इस तरह की गलतियां भी करता है। जो गलतियां कुकर्म के रूप में इंसान के एक कर्मों के लेयर बाय लेयर चढ़ती जाती हैं। आप चाहे उपाय जितने मर्जी कर लो, जितने मर्जी आप महंगे उपाय कर लो, जब तक आपके अंदर बुध, जो कि चाहे अपनी बहन बुआ मौसी हो, चाहे किसी की बहन बेटी हो, अगर आपने उनके प्रति गंदी नज़र रखी, गंदी सोच अपने अंदर लेकर आए, तो यहाँ पर आपका किया हुआ उपाय सब बेकार हो जाएगा। व्यक्ति का बुध बहुत ख़राब है, रोज़ जिम जाता है और रोज़ अंडे खाता है। बुध खराब वाले अगर अंडे खाएंगे तो उनका बुध कभी सही नहीं होगा। बाद में ये कहते हैं नहीं जी हम तो जिम जाते हैं, हमारे तो कोच ने कहा है कि अंडे ये नॉनवेज तो खाना पड़ेगा। क्या यही सब खाकर ही आपकी बॉडी बनेगी? क्या यही सब खा के ही आप अपनी एक एक्सटर्नल लुक को एक शेप दे सकते हो? क्या शेप देना ही एक हेल्दी बॉडी कहलाती है? ये सब गलतियां करते हैं इंसान, बुध के उपाय करते हैं और ऐसे उल्टे सीधे काम करते हैं। कई लोग तो अपने छत पर ही दाना डाल देते हैं, भैया बाहर जाना ही ना पड़े, सब कुछ मेरे घर में हो जाए, प्रभु भी आपके आके आपके घर में आपको आशीर्वाद दे जाएं, ऐसे लोग समझते हैं। इस तरह से थोड़ा सा बचिए, थोड़ा सा आपको चेंजेस लेकर आने पड़ेंगे। घर से बाहर जाइए। लोग इतना आपने देखा होगा, बहुत से लोग सुबह जल्दी उठ उठ के जाते हैं, पक्षियों को पहले दाना डालते हैं, सही सेफ जगह पे डालते हैं जहाँ पे सब लोग डालते हैं। ये नहीं कि आपने रास्ते में दाना फेंक दिया, वहाँ पक्षी आएगा, कोई गाड़ी आई तो वो हो सकता है पक्षी गाड़ी से टकरा जाए, कोई दूसरा बड़ा पक्षी आके उसे उठा के ले जाए, चील कौए भी इनको उठा ले जाते हैं। तो हमेशा सेफ जगह ही देखनी चाहिए। इन चीज़ों पे आपको ध्यान रखना है, इन बातों पे। किसी भी उपाय को अगर आप कर रहे हो तो उससे संबंधित कोई भी चीज़ों से आपको प्यार और स्नेह बना के रखना है। बहन, बुआ, मौसी, किसी की बेटी, अपनी बेटी, किसी की बेटी, जो भी हैं, बुध के उपाय किए तो इनके प्रति श्रद्धा अपने अंदर बना के रखिए। बुध आपका सही नहीं हो रहा है, हो सकता है कहीं ना कहीं ये गलतियां आपसे हो रही हैं। घर में आते हो, जूते इधर उधर फेंक दिए, सीढ़ियाँ गंदी हैं, बुध के उपाय करके आ रहे हैं, काम क्या करेगा? कुछ नहीं करेगा। तो थोड़ा सोचिए, विचारिए, बाकी इन जानकारियों को अपने जीवन में अपनाइए। ये जानकारियाँ किसी और के लिए भी बेनिफिशियल हो सकती हैं तो उनको भी ये वीडियो शेयर करिए। बाकी और जानकारी के साथ मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।